हेलो विद्यार्थियों, तो चलिए class 12th का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसमें 110 नंबर तक हो गया था, इसमें आगे की ओर बढ़ते हैं। इसमें आपका 111 नंबर प्रश्न है, यदि माता का रक्त समूह ओ तथा शिशु का रक्त समूह ओ तो पिता का रक्त समूह क्या होगा? इसमें आपका ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए है ओ रक्त समूह होगा, ऑप्शन बी है ए रक्त समूह होगा, ऑप्शन सी है बी रक्त समूह होगा और डी है ए बी रक्त समूह होगा। इसमें आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, ए रक्त समूह होगा। ठीक है, इसके बाद चलते हैं आपका 112 नंबर प्रश्न है, <clears throat> बच्चे का रक्त समूह तथा पिता का रक्त समूह दोनों एक समान हो तो जीनोटाइप क्या होगा? मिस-, क्वेश्चन मिस्टेक है, तो इसमें आपका ऑप्शन बी हो जाएगा आई बी आई ओ। ठीक है, तो 113 नंबर प्रश्न देखते हैं, जिसमें कहता है कि रक्त समूह की जांच में प्रयुक्त एंटीसीरम में पाया जाता है। ऑप्शन ए है एंटीबॉडी, ऑप्शन सी है एंटीजन, ऑप्शन डी है ल्यूकोसाइट और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा ए एंटीबॉडी। ठीक है, इसके बाद चलते अगले प्रश्न की ओर, 114 नंबर प्रश्न, इसमें कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा रक्त समूह मनुष्य तथा कपि दोनों में पाए जाते हैं लेकिन बंदर में नहीं होते हैं? ऑप्शन ए है ए तथा ओ रक्त समूह, ऑप्शन बी है ए तथा बी, सी है ए बी तथा ओ और डी है बी तथा ए बी। तो इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, ए बी तथा ए तथा बी। ठीक है, इसके बाद चलिए अगले प्रश्न चलते हैं। 115 कहता है कि निम्नलिखित में से किस डीएनए में डीएनए प्यूरित होते हैं? तो इसमें ऑप्शन ए है ए तथा सी, ऑप्शन बी है ए तथा बी, और ऑप्शन सी है ए तथा जी और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा आपका ए तथा जी। ठीक है, इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। 116 प्रश्न कहता है कि डोडो क्या है? तो वो डोडो एक पक्षी है, डोडो एक पक्षी है जिसमें आपको ऑप्शन दिया हुआ है ए विलुप्त प्राणी है, बी संकटग्रस्त प्राणी है, ऑप्शन सी है आपत्तिभ्रस्त प्राणी है और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, ए, नहीं बी नहीं, ऑप्शन ए हो जाएगा विलुप्त प्राणी। ठीक है, इसके बाद आपका अगला प्रश्न है ए एड्स रोग की पहचान मुख्यतः किससे किया जाता है? ऑप्शन ए है विडोल जांच किससे, एलिसा जांच से, और आपका ऑप्शन सी है पीसीआर से, और ऑप्शन डी है क्रोमेटोग्राफी से। तो इसमें आपका ऑप्शन बी हो जाएगा एलिसा जांच से। ठीक है, इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। 118वां प्रश्न जिसमें कहता है कि सोनालिका तथा कल्याण सेना निम्नलिखित में से किसका किस्म है? ऑप्शन ए है गन्ना का है, ऑप्शन बी है बाजरा का है, ऑप्शन सी है गेहूं का है और ऑप्शन डी कहता है कि धान का है। तो इसमें आपका ऑप्शन सी हो जाएगा गेहूं का किस्म है। ठीक है, इसके बाद प्रश्न चलते हैं अगले की ओर। तो 119 नंबर प्रश्न कहता है कि जाया एवं रत्ना किसका किस्म है? ऑप्शन ए है गेहूं का, ऑप्शन बी है धान का, ऑप्शन सी है सरसों का, ऑप्शन डी है मटर का। तो इसमें आपका ऑप्शन बी हो जाएगा धान का। ठीक है, इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न में, एक सौ बीसवें प्रश्न में कहता है कुक्कुट में पाया जाने वाला कवक रोग कौन सा है? ऑप्शन ए है कोक्सीडियोसिस, ऑप्शन बी है कोराइजा, ऑप्शन सी है एस्पेरजिलोसिस, ऑप्शन डी है मार्क्स रोग। इसमें आपका ऑप्शन ए हो जाएगा कोक्सीडियोसिस। ठीक है, इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। इसमें आपका अपना अगला प्रश्न कहता है एक सौ इक्कीस नंबर कि कुक्कुट में होने वाला रानीखेती रोग, कुक्कुट में होने वाला रानीखेत रोग कैसा है? ऑप्शन ए है नियोमाइसिन, ऑप्शन बी है जीवाणुजनित रोग है, ऑप्शन सी है कवक जनित रोग है और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपका ऑप्शन ए हो जाएगा नियोमाइसिन। ठीक है, इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न में, एक सौ बाईस नंबर प्रश्न कहता है द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान घायल अमेरिकन सैनिक द्वारा निम्नलिखित में से कौन से एंटीबायोटिक सर्वाधिक उपयोग किया जाता था? इसमें आपको ऑप्शन दिया हुआ है ए नियोमाइसिन, ऑप्शन बी है बेसिट्रेसिन, ऑप्शन सी है क्लोरामाफिनिकोल और डी है पेनिसिलिन। तो इसमें आपको ऑप्शन डी हो जाएगा पेनिसिलिन। ठीक है, इसके बाद प्रश्न आपका 130 नंबर है कि कार्बनिक खाद निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? ऑप्शन ए है हरित खाद, ऑप्शन बी है रासायनिक उर्वरक और सी है फार्माई खाद और डी है कंपोस्ट। तो इसमें आपका ऑप्शन बी हो जाएगा रासायनिक खाद या कार्बनिक खाद नहीं है। ठीक है, इसके बाद चलते अगले प्रश्न में 123 के बाद 124 में, तो 124 नंबर प्रश्न आपको कहता है जल प्रदूषण से बचाव हेतु भारत सरकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कदम उठाया गया? ऑप्शन ए है गंगा एक्शन योजना, ऑप्शन बी है नर्मदा एक्शन योजना, ऑप्शन सी है यमुना एक्शन योजना, ऑप्शन डी है ए और सी दोनों। तो इसमें आपका ऑप्शन डी हो जाएगा ए और सी दोनों, अर्थात नर्मदा एक्शन योजना और यमुना एक्शन योजना। ठीक है, इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न में, 125 नंबर प्रश्न कहता है वैसिलस यूराजियसिस का उपयोग किस नियंत्रण के लिए किया जाता है? ऑप्शन ए है जीवाणु रोगी के लिए, ऑप्शन बी है कवक रोगी के लिए, ऑप्शन सी है निमेटोइस के लिए, ऑप्शन डी है कीट रोगी के लिए। ठीक है, तो इसमें आपका ऑप्शन डी हो जाएगा कीट रोगी के लिए। इसमें चलते हैं प्रश्न अगले की ओर, छब्बीस, एक सौ छब्बीस में प्रश्न कहता है भारतवर्ष में सबसे सर्वाधिक उपयोग में लाया जाने वाला जैव खाद धान के फसल के लिए कौन सा है? तो इसमें आपका ऑप्शन ए है राइजोबियम, ऑप्शन बी है एकेशिया, ऑप्शन सी है एकालिका और ऑप्शन डी है एजोला। तो इसमें आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, एजोला का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है भारत में। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न में, एक सौ सत्ताईस में प्रश्न कहता है निम्नलिखित में से कौन सा जैव खाद नहीं है? ऑप्शन ए है एजोटोबैक्टर, ऑप्शन बी है बैसिलस यूराजियासिस, ऑप्शन सी है क्लोस्ट्रीडियम और ऑप्शन डी है एजोला। ठीक है, तो इसमें आपका ऑप्शन बी हो जाएगा बैसिलस यूराजियासिस। ठीक है, इसके बाद चलते अगले प्रश्न में एक सौ अट्ठाईस नंबर प्रश्न कहता है एड्स बीमारी में एच आई वी किस कोशिका को नष्ट करता है? ऑप्शन ए है बी कोशिका को, ऑप्शन बी है सी कोशिका को, और ऑप्शन डी है टी फोर लिम्फोसाइट को, और ऑप्शन डी है ए और बी दोनों को। तो इसमें आपका ऑप्शन सी हो जाएगा टी फोर लिम्फोसाइट को नष्ट करता है। ठीक है, इसके बाद चलते प्रश्न अगला एक सौ उनतीस में कहता है कैंसर किस कारण से होता है? ऑप्शन ए है जीवाणु के द्वारा होता है, ऑप्शन बी है ऑक्सीजन के द्वारा होता है, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, और डी इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका ऑप्शन बी हो जाएगा ऑक्सीजन के द्वारा होता है। ठीक है, इसके बाद चलिए अगला प्रश्न है ये एक सौ तीस नंबर प्रश्न, जिसमें कहता है निम्नलिखित में से कौन सा विषाणु जनित रोग है? ऑप्शन ए है फ्लू, ऑप्शन बी है पोलियो, ऑप्शन सी है एड्स और डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा इनमें से सभी, और डी है इनमें से सभी, तो डी हो जाएगा आपका ऑप्शन इनमें से सभी, सब विषाणु जनित रोग है। ठीक है, इसके बाद चलते अगले प्रश्न में एक सौ इकतीस कहता है दूध से दही बनाने में किस जीवाणु का उपयोग किया जाता है या उपयोग होता है? ऑप्शन ए है क्लोस्ट्रीडियम का, ऑप्शन बी है लैक्टोबैसिलस का, ऑप्शन सी है ए और बी का, और डी है स्ट्रेप्टोकोकस का। तो इसमें आपका ऑप्शन बी हो जाएगा लैक्टोबैसिलस का। ठीक है, इसके बाद एक सौ बत्तीस नंबर प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा विषाणु जनित रोग है? और ऑप्शन ए है हेपेटाइटिस, ऑप्शन बी है पोलियो, और ऑप्शन सी है एड्स, और ऑप्शन डी है सभी। तो इसमें डी जो है आपका ऑप्शन इसमें सब हो जाएगा, ऑप्शन ए बी सी तीनों के तीनों विषाणु जनित रोग है। ठीक है, इसके बाद चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं एक सौ तैंतीसवें प्रश्न में, इसमें है विडॉल टेस्ट निम्नलिखित में से किस रोगी की पहचान है? ऑप्शन ए है टाइफाइड का पहचान है, ऑप्शन बी है टीबी का पहचान है, ऑप्शन सी है कैंसर का पहचान है, और डी है कुष्ठ का। ठीक है, तो विडॉल टेस्ट से टाइफाइड की जांच करते हैं हम लोग, टाइफाइड की जांच करते हैं। इसके बाद चलिए अगला प्रश्न है एक सौ चौंतीस नंबर प्रश्न, रैबीज के टीका की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? ऑप्शन ए है एडवर्ड जेनर, ऑप्शन बी है ए, ऑप्शन बी नीचे लिखा गया रॉबर्ट कोच, और सी है लुई पाश्चर, और डी है एस एल मिलर। तो इसमें आपका ऑप्शन सी हो जाएगा लुइस पाश्चर। ठीक है, इसके बाद एक, एक प्रश्न और है एक सौ पैंतीस में देख लेते हैं, फिर उसके बाद अगले वीडियो में देखेंगे। एक सौ पैंतीस प्रश्न कहता है मधुमक्खी पालन के लिए मधुमक्खी के किस किस्म का सबसे अधिक पालतू बनाया जाता है? ऑप्शन ए है एपिस इंडिका, ऑप्शन बी है एपिस मोलिकलेस, और ऑप्शन सी है एपिस डर्सेटा, और ऑप्शन डी है एपिस फ्रेलिया। तो इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा ए एपिस इंडिका। ठीक है, इसी तरह से यदि आप लोग एग्जाम उपयोगी प्रश्न का पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को शेयर करें और इस वीडियो को हमेशा हमेशा देखते रहें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.